दोस्तो आपका भी एक YouTube चैनल अगर आपके भी 1000 सब्सक्राइबर चारजर गंटे का वास्टाइम कंप्लीट हो गया और आपने भी अपने चैनल को मॉनेटाइजिसन के लिए एपलाई कर दिया है काफी टाइम हो गया है या फिर आपने आज एपलाई किया है तो भी आपको यह नहीं पता है कि हमारा चैनल कितने दिन में मॉनेटाइज हो जाता है ठीक है तो इस वीडियो के अंदर मैं वही चीज़ कंफर्म करने वाला हूँ कि आकर हमारा YouTube चैनल जो है उसको मॉनेटाइज होने में कितना समय लगता है तो दोस्तो वीडियो बहुत जादा इंफॉर्मेटिव और नॉलेजवाल है हर एक यूटूब क्रियेटर के लिए जो भी यूटूब पर काम कर रहा है तो दोस्तो वीडियो को लाइक करना चैनल पर नहीं हो सब्सक्राइब जरूर कर लेना कि यहां पर ऐसा हमेसा करना होता है या फिर अगर आपका सौर्स चैनल है तो भी आपको एक हजार सब्सक्राइबर चार जार गंटे का वॉँट। या खिए कट एक कुछ क्राइटेरिया होता है यूटूब मॉनिटाइज करने का माल दीजी आपका ये तो कम्पलीट हो चुका है लेकिन आप अप आपके दमाग में यह question आ रहा है कि आखिर मैं आज apply करूँगा तो मेरा चैनल कितने दिन तक यानि कि कितने दिनों बाद monetize हो जाएगा तो आपको जब आप apply करते हो अपने monetization के लिए आपने चैनल को तो first step जो आपका होता है वह तो automatic से ही done हो जाता है उसमें कुछ करना ही होता है आपको टर्मेन condition पढ़नी होते है टिक लगाना होता और वह done हो जाता है अब दोस्तों बात आती है जो last के दो steps के अंदर ठीक है जो की दूसरा step होता है Google Adsense का तीसरा होता है monetization का जो की हमारा चैनल जब review में पढ़ा होता है उस time ठीक अब दोस्तों जब हम पहला step done करके दूसरे step पर आते हैं तो वहाँ पर कुछ conditions होती है यानि कि वहाँ पर अगर हमारे पास कोई AdSense account होता है तो उसको हमें attach करना होता है या फिर आपर रहे एक नया AdSense account बनाना होता है ठीक है तो नया этот account हम बना देते हैं तो उसमें अगर आपकी कोई problem हो जाती है ठीक है मान लीजिए आपने आपकी address में कोई problem हो गई आपके ने कोई problem हो गई तो उस समय जो है आपके add sense में time लग जाता है लगबक एक से दो दिन का लेकिन दोस्तों जब उसमें कोई problem आती है और ज्यादा time लगता है तो इसका मतलब है कि आपकी add sense में कोई दिक्कत है और आपका add sense है जो है वो done नहीं किया जाएगा तभी आपके add sense को done होने में दो दिन से ज्यादा time लग रहा है ठीक है अब वो दो दिन का हो गया अब चलिए माल लीजिए हमारा second step भी दो दिन के अंदर done हो गया अब आती है बारी तीसरे step की ठीक है जो कि हमारा चैनल को लगबग 24 से 48 गंटे लगते हैं रिवीव होने में चैनल को और उसके बाद हमारा चैनल कर दिया जाता है ठीक है बैसे तो बैसे अगर मैं बताओ कि कितना time fix होता है तो कोई time fix नहीं होता है लेकिन जो एक नॉर्मल टाइम होने के बाद हर किसी का जो है monetization enable हो जाता है ठीक है यानि कि 24 से 48 गंटे आपका third step लेता है और लगबग लगबग 24 से 48 गंटे ही आपका second step भी ले लेता है ठीक है या पर कभी-कभी second step जल्दी भी done हो जाता है ठीक है मेरा 26 से 27 गंटे में done हो गया था ठीक तो यह कुछ condition है यानि कि अगर मैं जादा से जादा समय की बाद बताओं तो 7 दिन के अंदर आपका channel monetize कर दिया जाता है ठीक है और दोस्तों अगर आपका 7 दिन के अंदर भी channel monetize नहीं हुआ है और आपको लगता है कि हमारे channel में कोई दिक्कत भी नहीं है फिर भी monetize नहीं इतनी जल्दी हो सकता है उतनी जल्दी monetize कर देता है ठीक है वैसे basically यह किसी को करना नहीं पड़ता है लेकिन मैं आपको एक यह अलग से bonus point दे रहा हूं जिसमें कि आप लोगों का channel monetize जल्दी से जल्दी हो जाएगा ठीक है अगर आपका hold हो जाता है तो नहीं तो 7 दिन के अंदर आपका चैनल आसानी से बिल्कुल आसानी से बिना कोई दिक्कत के बिना किसी घबराट के आपका हो जाता है monetization ठीक है so I hope दोस्तों आसा करता हम वीडियो पसंद आई होगी पसंद आई तो वीडियो को एक लाइक करना चैनल पर नहीं सब्सक्राइब करके बैल आइक आसानी से बिल्कॉल आसानी से बिल्कॉल